मुकम्मल करने को ख्वाब चले थे, मुकम्मल करने को ख्वाब चले थे, हर सवाल का ढूँढने जवाब चले थे। मुकम्मल करने को ख्वाब चले थे, हर सवाल का ढूँढने जवाब चले थे। आज फिर जब गुजरे उस पल से, आज फिर जब गुजरे उस पल से, तो याद आया यहीं से तो दो आप चले थे। एक कविता है, इसमें भावनाओं को लेकर लिखा है मैंने। अक्सर ऐसा होता है कि हम कहना कुछ चाहते हैं, अगला सुनता कुछ है, समझता कुछ है। तो उस पर है कि अक्सर स्वयं की भावनाओं को व्यक्त करने में मैं शब्दों का गलत चुनाव कर लेती हूँ। अक्सर स्वयं की भावनाओं को व्यक्त करने में मैं शब्दों का गलत चुनाव कर लेती हूँ। जो कहना चाहती हूँ वो दूसरों तक पहुँच ही नहीं पाता। प्रत्येक बार प्रत्येक जगह, प्रत्येक बार प्रत्येक जगह मेरी उचित भावनाओं को नहीं समझा गया। केवल मेरे द्वारा बोले गए शब्दों में ही सारी बातें, भावनाएँ ढूंढ ली गई। जब जब भावनाओं को गलत समझा गया, जब जब भावनाओं को गलत समझा गया, मैं वहीं खड़ी रही और अपनी भावनाओं को दूसरों तक पहुंचाने के लिए अनेक ऊल जुलूल शब्द ढूंढती रही। पर आज तक, पर आज तक उचित अवसर पर उचित शब्दों में स्वयं की भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाई हूँ। जो दूसरों ने मेरे शब्दों से अनुमान लगाया वही सत्य हो गया। मैंने भी उसे ही अपनी भावनाएँ होने की स्वीकृति दे दी और स्वयं को इस बात से संतुष्टि दिलाई कि ईश्वर सब जानता है। काश, काश कि ईश्वर सब नहीं जानता, काश कि ईश्वर सब नहीं जानता और अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का पूरा दारोमदार मेरे स्वयं के ऊपर होता, तो कदाचित स्वयं की भावनाएँ बेहतर ढंग से व्यक्त हो पाती और शब्दों का चयन उसके अनुसार होता। Thank you. अंत में एक कविता प्रेम पर कि जब सारी कलियाँ मुरझा जाएँगी, जब सारी कलियाँ मुरझा जाएँगी, सारे पत्ते दरख्तों से झड़ जाएँगे, जब सारी कलियाँ मुरझा जाएँगी, सारे पत्ते दरख्तों से झड़ जाएँगे, तो क्या पतझड़ के ऐसे मौसम में तुम मेरे लिए प्रेम चुनोगे?
जब आँखों से अश्रु धारा बहेगी, जब आँखों से अश्रु, जब आँखों से अश्रु धारा बहेगी, अधरों पे कंपन तेज होगा। जब आँखों में अश्रु धारा बहेगी, अधरों में कंपन तेज होगा, तो क्या हृदय की इस हालत में तुम मेरे लिए प्रेम चुनोगे? जब कपोलों के स्पर्श को हाथ कांपेंगे, जब कपोलों के स्पर्श को हाथ कांपेंगे, हाथों में प्रेम पत्र नहीं लाठी होगी। जब कपोलों के स्पर्श को हाथ कांपेंगे, जब हाथों में प्रेम पत्र नहीं लाठी होगी, तो क्या उम्र के उस दौर में तुम मेरे लिए प्रेम चुनोगे? अगला बंद है कि जब चहुओर अंधेरा छाया होगा, जब चहुओर अंधेरा छाया होगा, चाँद तारों पर भी बिसराया होगा। जब चहुओर अंधेरा छाया होगा, चाँद तारों पर भी बिसराया होगा, तो क्या जीवन के ऐसे पड़ाव पर तुम मेरे लिए प्रेम चुनोगे?